हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम जानते हैं एक और लेटेस्ट ट्रिक। बेशक आज थोड़े सा लेट हो गया हमारे Computer की ट्रिक में, बट कोई दिक्कत नहीं है। आज हम एक बहुत अच्छी ट्रिक के बारे में जानने वाले हैं। अगर आप लोग भी कंफ्यूज होते हैं कि भाई बाइनरी से डेसिमल में और डेसिमल से बाइनरी में करने में बहुत कंफ्यूजन है, है ना। आ, जैसे एक ट्रेडिशनल मेथड भी है, बट एक यही ट्रिक का चैनल है, तो हम यहाँ पर ट्रिक के बारे में ही बात करेंगे। तो अगर आप भी कंफ्यूज हैं बाइनरी से डेसिमल में बदलते बदलते या डेसिमल से बाइनरी में बदलते बदलते ट्रेडिशनल मेथड से, तो यहाँ पर आ चुकी है आपके लिए एक बहुत अच्छी ट्रिक। पहले हम बदलेंगे बाइनरी से डेसिमल में। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन दिया जाए बाइनरी से डेसिमल में बदलने के लिए, और क्वेश्चन आपको सपोज दे रखा है वन जीरो वन जीरो, ये बोला है कि भाई ये जो संख्या है ये है बाइनरी की, बाइनरी की बेस वैल्यू या आधार होता है दो, बाइनरी होती है जीरो वन वाली संख्या, और बाइनरी से आपको बदलना है डेसिमल में या दशमलव में जिसका आधार होता है दस। तो आप कैसे करेंगे? तो यहाँ पे एक तो तरीका हो गया जो कि बहुत लंबा है, और दूसरा तरीका हो जाता है यहाँ पे छोटा सा। तो यहाँ पे हम ट्रिक की बात करेंगे। तो आपको करना कुछ नहीं होता, सीधा ये वैल्यू उतारनी है और यहाँ पर नंबर लिखना शुरू करना है। याद रखिएगा नंबर एक से शुरू होगा। तो सबसे पहले जो संख्या है यहाँ पर इसके ऊपर लिखोगे आप एक, एक का दुगना कितना होता है दो, दो का दुगना कितना होता है चार, और चार का दुगना कितना होता है आठ। अगर आगे भी संख्या होती तो आप दुगना करना शुरू कर देते, एट की मल्टीप्लाई दो में फिर सोलह आता, उसके बाद बत्तीस, चौसठ, एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह, ऐसे चलता चला जाता। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, तो इस दूसरे मेथड के बाद भाई जो जीरो के पास में लिखी है उस संख्या को काट दो, जीरो के ऊपर जो लिखा है उसको काट दो। अब जो बचा आठ और दो, इसको साथ में जोड़ दो, क्या आ जाएगा दस, और यही इसका करेक्ट आंसर होगा। आया समझ में? दोबारा से एक दूसरा क्वेश्चन करके देखते हैं, उसमें आपको डेफिनेटली चीजें समझ में आ जाएंगी। दोबारा से करके देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे, अगर आपको दूसरा क्वेश्चन दे रखा है कोई और यहाँ पर दिया है वन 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 जीरो और ये दे रखा है बाइनरी में और बोला है कि इसको बदल के बताओ कि दशमलव में कितना होगा। एक नंबर और ले लेते हैं, यहाँ पे लिख दो आप वन जीरो, थोड़ी सी बड़ी वैल्यू ले लेते हैं ताकि दिक्कत ना हो। ट्रिक सीख ही रहे हैं तो अच्छी सी कोई बड़े नंबर की। यहाँ पे अगर आपको संख्या दे रखी है one zero triple one zero दिया है बाइनरी में और बदलना है दशमलव में या डेसिमल में, तो कैसे बदलें? कुछ नहीं, सीधा हमको ये नंबर उतार लेना है और नंबर उतारने की जरूरत नहीं है, आप इसी के ऊपर कर सकते हो, बट यहाँ पे समझा रहे हैं तो हम यहाँ पर नंबर लिखेंगे। दोबारा से नंबर लिख लेना है, पीछे से लिखना शुरू करो और शुरुआत हमेशा एक से होगी। एक का डबल कितना होता है दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह दूनी बत्तीस। पहला मेथड, पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या होगा इसका कि जीरो के ऊपर जो संख्या लिखी है उसको काट दो।
जितनी संख्या बची बत्तीस आठ चार दो, इनको आपस में जोड़ दो, कितना हो जाएगा? तो यहाँ पर जो भी संख्या हमारी बची इनको हम आपस में जोड़ देंगे और जोड़कर कितना आंसर आ जाएगा, तो बत्तीस और आठ चालीस, चालीस और चार चवालीस और चार कितना होगा छियालीस, फोर्टी सिक्स डेसिमल में ये रहा इसका करेक्ट आंसर। अब आ गया होगा आपको समझ में कि बाइनरी से दशमलव में बदलना बहुत ही आसान बन चुका है। अब एक क्वेश्चन आता है कि चलो बाइनरी से डेसिमल में बदलना तो आसान है, लेकिन अगर हमें डेसिमल से बाइनरी में बोला जाए, अगर हमको डेसिमल से बाइनरी में बोला जाए फिर कैसे करेंगे हम? फिर तो हमको वही एलसीएम वाला मेथड करना पड़ेगा, तो कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे अब हम लेते हैं नेक्स्ट, अगर आपको दिया जाए उल्टा, इसका उल्टा दे दे, बोले कि डेसिमल से आपको कोई संख्या या दशमलव से, अगर आपको बोला जाए कि दशमलव से कोई संख्या आपको बाइनरी में बदलनी है, दशमलव से कोई संख्या आपको बाइनरी में बदलने के लिए दे दी जाए तो आप इसको कैसे कर सकते हो? बहुत इजी है, कैसे कर सकते हो? तो यहाँ पे अगर मैं एक क्वेश्चन लेती हूँ, मैं लेती हूँ यहाँ पर बारह, मैं यहाँ पर लिखती हूँ बारह, ठीक है। ये बारह मैंने लिखा है दशमलव में और बोला है कि इसको बाइनरी में बदलो। तो एक तो हो गया इसका बहुत बड़ा मेथड, बड़ा तो नहीं कहेंगे लेकिन हाँ ज़्यादा लंबे क्वेश्चन के लिए हो जाएगा। एक तो वही ट्रेडिशनल मेथड है कि आप इसको दो से डिवाइड करते जाओ, रिमाइंडर लिखते जाओ, पर हम ट्रेडिशनल नहीं पढ़ रहे, हम पढ़ रहे हैं ट्रिक, ठीक है। फिर भी मैं ट्रेडिशनल बता देती हूँ, नहीं तो आप लोगों को होती है ना बेचैनी से हो जाएगी, अच्छा कैसे होता ट्रेडिशनल से, तो कैसे होता, तो टू से हम इसको डिवाइड करते जाते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व, कितना रिमाइंडर बचता जीरो, टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर बचेगा जीरो, और टू वन जा टू, रिमाइंडर बचेगा एक। तो एक तो आप ऐसे करोगे वन वन जीरो जीरो, ऐसे आंसर आ जाएगा, हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ, ये ट्रेडिशनल है। अब अगर मैं इसको जल्दी से करना चाहती हूँ और अगर इससे बड़ा क्वेश्चन होता तो कैसे करते, तो यहां पर आपको कुछ नहीं करना, जो आपने पहले लिखा था बस वही लिखना है। हमने एक से शुरू किया था ना, एक से लिखना शुरू करो, एक का दुगना दो, दो का दुगना चार, चार का दुगना आठ। अब देखो इनमें से कौन सी संख्या को जोड़कर आप बारह बना सकते हो, तो आप बोलोगे मैम आठ को और चार को जोड़कर बारह बनाया जा सकता है, तो बस आठ के और चार के नीचे एक लिख दो, बाकी जो बच गया उसके नीचे जीरो लिख दो, ये डायरेक्ट आ जाएगा और यहाँ पर यही इसका हंड्रेड प्रतिशत आंसर होगा। और यही आंसर अभी आपने यहाँ पर ट्रेडिशनल मेथड से निकाला। समझ में आ रहा है आपको कॉन्सेप्ट, क्या बात की जा रही है? दूसरा क्वेश्चन देती हूँ, वहां से और आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। अगर मैं यहाँ पर आपको एक और दूं क्वेश्चन, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन ले लेते हैं। अगर आपको क्वेश्चन दिया जाता है आपको कितना बनाना है, तो आपको बनाना है यहाँ पे 66, यहाँ पे आपको 66 ये दशमलव में दे रखा है और पूछा है कि बाइनरी में कितना आएगा। अब अगर आपका इसका एलसीएम करने बैठ गए थोड़ा टाइम लग जाएगा, no doubt traditional is best भाई, ओल्ड गोल्ड होता है। बट ट्रिक की अगर मैं बात करती हूँ तो ट्रिक कैसे बनेगी। अब 66 बनाने के लिए मुझे 66 के आसपास वाली संख्या चाहिए, कुछ नहीं करना, एक से शुरू कर दो। एक का दुगना दो, दो का दुगना चार, चार का दुगना आठ, आठ का दुगना सोलह। उसके बाद क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे सोलह का दुगना बत्तीस और बत्तीस का दुगना चौसठ, तो छियासठ के आसपास की मुझे वैल्यू मिल चुकी है चौसठ। 66 आप किन किन को जोड़कर बना सकते हो भाई, 66 किन किन को जोड़कर बनाया जा सकता है, तो आप बोलोगे 64 में अगर दो को जोड़ दिया जाए तो 66 बन जाएगा। तो बस इतना ही तो पहचानना था। इन दोनों संख्याओं के आगे वन कर दो और बाकी जिनकी कोई जरूरत नहीं है उनके आगे जीरो कर दो, और यही इसका आंसर है। ठीक है, कितनी जल्दी क्वेश्चन हो गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन, चार बार जीरो और वन जीरो बाइनरी में, ये इसका करेक्ट आंसर होगा अगर हम ट्रिक की बात करते हैं। ठीक है, चलो अब मैं क्वेश्चन होमवर्क के लिए दे देती हूँ और ट्रिक से ही आपको वो क्वेश्चन भी बताना है। सेम दो क्वेश्चन आपके यहाँ पे ट्रिक से आपको सॉल्व करके देखने हैं। एक क्वेश्चन अगर आपको दिया जाए 72, ये है डेसिमल में, तो इसका बाइनरी क्या आएगा, और जब मैं दूसरा सेशन लूंगी तो तब इसका आंसर बता दूंगी। और उसके बाद अगर एक क्वेश्चन दिया जाए one zero one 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 zero और ये दे रखा है बाइनरी में, तो ट्रिक करके इसका दशमलव कितना आएगा। ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, और दूसरी ट्रिक या नेक्स्ट आने वाली ट्रिक आप कौन सा टॉपिक से चाहते हो Computer के, वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपने अभी तक ट्रिक वाली चैनल को, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट ट्रिक आप लोगों को मिल सके। तो मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।